राजधानी राची को सुन्दर और स्वक्ष बनाने को ले करके स्मार्ट सिटी जो है वो धुरुआ में लगभग बनने का काम जो है वो हो रहा है और इसे में कह सकते हैं कि लोग को एक नया सौगाज जो है वो मिलेगा इसके साथ साथ आपको बता दे कि दुरगटना से बचने के लिए स्मार्ट सिटी अंतरगत स्मार्ट रोड बनाए गए हैं साइकलिंग ट्रैक बनाए गए हैं और इस cycling track के बनने के बाद क्या वाकई में लोग यहाँ पर cycling कर रहे हैं या इसकी तस्वीर कुछ औब भया कर रही है यह हम आपको दिखाने के लिए यहाँ पर लाए हैं इस वक्त हम धुरवा के गोल चक्कर के पास है और यहाँ पर देखे किस तरीके से स्मार्ट सिटी अंतरगत cycling track जो है वो बनाए गए थे लेकिन इस cycling track का अभी फिलहाल क्या दूरदशा हो रही है वो देखे किस तरीके से यहाँ पर तमाम जो यहाँ पर बजार लगते हैं तमा जो सबजियां हैं वो बेची जारी हैं तमाम जो फलें हैं वो बेची जारी है तो कह सकते हैं यह देखिए यहाँ पर एक कबाडि वाले भाईया भी जो हैं वो cycling track से होते वे जा रहे हैं दुरगटना से बचने के लिए स्मार्ट सिटी के अंतरगत यह track बनाया गया था काफ पर देखने को मिल रही है यह आपको बता दू कि जिस तरीके से यह स्मार्ट रोड बना गया है साइकलिंग ट्रैक बनाई गई है यहां पर जो साइकलिंग करेंगे उनके सुविधा के लिए दी गई थी साथ इसाथ अगर बात करें तो रोड के उस पार जो पैदल चलने वाल सुन्दर यह तो साइकल चलाने वालों के लिए है तो यहां पर आप ठेला खड़ा करते हैं उधर से तुरा तभी खाड़ा के जारा अंदर लगाएंगे अंदर जाएंगे राची स्मार्ट सिटी के अंदर गज्जो है राची को सुन्दर बनाने के लिए 750 एकड़ में जो स्मार्ट सिटी बनाई गई है सुन्दर बनाने के लिए साइकलिंग ट्रैक बनाई गई है लेकिन अभी स्मार्ट सिटी बनकर तयार भी नहीं हुआ है और इस स्मार्ट ट्र प्रेक का ये हाल जो है आपने अभी देखा स्वागी प्रशान मित्रा के साथ अंकुर सिना समा 4 प्लस राची